स्वागत है आप सभी का एग्जाम वॉरियर के यूट्यूब चैनल पर। देखिए, आने वाले समय में हिमाचल प्रदेश में बहुत सी भर्तियां आपको देखने को मिलेगी। अब कुछ एक भर्तियों के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूं, जैसे कि ग्राम रोजगार सेवक, इसकी भर्ती भी काफ़ी जल्द आपको देखने को मिलने वाली है। कितने पद यहाँ पर भरे जाएंगे, Qualification क्या मांगी जाती है, इन सब चीज़ों के ऊपर आज हम डिटेल में आपको बताएंगे। अगर टोटल पद की बात करें तो 536 पद यहाँ पर भरने की बात कही गई, जिसमें अगर सबसे पहले आपको बताएं, जैसे कि आप सभी जानते हो पंचायत सचिव के पदों पर भर्ती होनी है, तो संख्या बढ़ चुकी है, 412 पद अब यहाँ पर भरे जाएंगे। पहले अगर बात करें 389 पदों को भरने की बात कही जा रही थी, अब 412 पद यहाँ पर भरे जाएंगे, जो कि विधानसभा के बजट सत्र में एक विधेयक विधायक द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री अनिरुद्ध ने बताया कि हिमाचल में 412 नई सृजित ग्राम पंचायतों में पंचायत सचिव के पद सृजित किए जाएंगे। हिमाचल सरकार ने इन पदों को भरने की प्रक्रिया शुरू कर दी है, जल्द ही आपको notification भी मिल जाएगी। दूसरी गुड न्यूज़ आपके लिए क्या है कि ग्राम रोजगार सेवक की भर्ती भी अब होने वाली है। 124 पद यहाँ पर आपको ग्राम रोजगार सेवक के देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर पंचायतों में चौकीदार के पदों पर भी भर्ती फिलहाल नहीं हुई है, यहाँ पर आपको इस पद पर भी भर्ती देखने को मिल सकती है। अब बात करेंगे सबसे पहले पंचायत सचिव की, तो आप सभी जानते हो इसमें ग्रेजुएशन चाहिए, लेकिन अगर ग्राम रोजगार सेवक की बात करें तो जो पहले के समय इसमें Qualification मांगी जाती थी प्लस टू और वन ईयर कंप्यूटर डिप्लोमा। अब लेकिन यहाँ पर आप सभी जानते हो पहले पहले कंप्यूटर डिप्लोमा मांगा जाता था, लेकिन अब कंप्यूटर डिप्लोमा मांगे नहीं जाते हैं, बल्कि एग्जाम में ही क्वेश्चंस की जो क्वांटिटी होती है वो कंप्यूटर की ज़्यादा पूछ ली जाती है। तो कंप्यूटर डिप्लोमा यहाँ पर नहीं मांगा जाएगा इन फ्यूचर, जो मुझे लग रहा है, क्योंकि पहली जो भर्तियाँ होती थी, जैसे पहले आपने देखा होगा जे I T के लिए भी कंप्यूटर डिप्लोमा मांगा जाता था, लेकिन अब यहाँ पर नहीं मांगा जाएगा। उसी प्रकार से ग्राम रोजगार सेवक में भी यही चीज़ आपको देखने को मिलेगी। बाकी Qualification इसकी प्लस टू होती है, 124 पद इसके भरे जाएंगे और पंचायत सचिव के मैं आपको बता ही चुका हूँ। टोटल 536 पदों पर प्रक्रिया जो आपकी भर्ती की है वो काफ़ी जल्द शुरू होने वाली है। हालांकि ये तो शुरू हो चुका है कि किस प्रकार से कहाँ कितने पद खाली हैं, इन सब चीज़ों का रिकॉर्ड मांग लिया गया है, जिससे कि ये पता लगता है कि 536 पद टोटल यहाँ पर भरे जाएंगे। बाकी कब तक भरे जाएंगे ये डिपेंड करेगा जब सरकार ऑफिशियली notification निकालती है, तो जैसे ही ऑफिशियली notification भी आएगा आपको बता दिया जाएगा। बाकी पंचायत सचिव के लिए क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ये सब चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी है आपने वो वीडियो एक बार ज़रूर देख लेनी है। बाकी ग्राम रोजगार सेवक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी आपके लिए हम प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। अगर क्वेश्चन पेपर मिलता है तो हम आपको दे देंगे। अगर किसी के पास ग्राम रोजगार सेवक का क्वेश्चन पेपर है तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप यहाँ पर मुझे इसे सेंड कर सकते हो। बाकी जो भी अपडेट रहेंगे आपको हम बताते रहते हैं, तो चैनल के साथ आपने जुड़े रहना है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए अपडेट के साथ।